नमस्कार दोस्तों, 18 जून 2023 को एक अमेरिकन पनडुब्बी पांच पैसेंजर्स के साथ अटलांटिक महासागर की गहराइयों में दबे Titanic जहाज के मलबे को देखने के लिए रवाना होती है। सुबह के 8 बजे ये अपनी यात्रा स्टार्ट करती है। ये पूरा मिशन 8 घंटे का होता है, यानी 3 बजे तक इस जहाज को सरफेस पर वापस आना था। लेकिन लॉन्चिंग के 1 घंटे 45 मिनट बाद इस जहाज से संपर्क टूट जाता है और ये जहाज समुद्र की गहराइयों में खो जाती है। इस समय इस जहाज में सिर्फ छियानवे घंटों की ऑक्सीजन बची हुई थी, यानी यदि इस जहाज को 4 दिनों के भीतर भीतर नहीं खोजा गया तो इन 5 पैसेंजर्स का मरना लगभग तय था। तो क्या हुआ इन पैसेंजर्स के साथ में और आखिर ये इतना बड़ा जहाज समुद्र में कहां गायब हो गया, जानते हैं आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज से कुछ सालों पहले दुनिया का सबसे बड़ा जहाज Titanic अपनी पहली यात्रा के लिए ब्रिटेन से अमेरिका की तरफ रवाना होता है। लेकिन 14 अप्रैल 1912 को नॉर्थ अटलांटिक में आइसबर्ग के टकराने से यह जहाज समुद्र में डूब जाता है। इसके 60 सालों बाद 1985 में Titanic जहाज का मलबा कनाडा के न्यूफाउंडलैंड राज्य से 400 मील दूर उत्तरी अटलांटिक में समुद्र के 4000 मीटर की गहराई पर खोजा जाता है और इसी Titanic जहाज के मलबे को देखने के लिए 18 जून 2023 को ये पनडुब्बी रवाना होती है। इस पनडुब्बी को बनाया गया था अमेरिकन स्टार्टअप कंपनी oceangate के द्वारा, जो कि टूरिज्म रिसर्च एक्सप्लोरेशंस के लिए submersible प्रोवाइड करवाती है और इस पनडुब्बी को नाम दिया गया था टाइटन। दोस्तों, ये टाइटन शिप 6.7 मीटर लंबा और 2.8 मीटर चौड़ा एक सफेद ट्यूब जैसा था, जिसकी स्पीड समुद्र में 5.5 किलोमीटर प्रति आवर थी। इस शिप के पास में अपना कोई सेल्फ कंट्रोल सिस्टम नहीं था, इसे किसी अन्य प्लेटफॉर्म के माध्यम से कंट्रोल किया जाता था और इसका कंट्रोल सिस्टम समुद्र की सतह पर होता है। क्योंकि डीप वाटर में किसी भी तरह का डिवाइस या जीपीएस काम नहीं करता, इसलिए ये टाइटन शिप अपने प्लेटफॉर्म से कांटेक्ट करने के लिए हर 15 मिनट में मैसेज भेजती है कि वो किस दिशा में और कैसे चल रही है। इस शिप की कैपेसिटी समुद्र की गहराई में 4000 मीटर तक जाने की है, जबकि Titanic जहाज का मलबा 3800 मीटर पर ही। 18 जून 2023 को पोलर प्रिंस जहाज Titanic मलबे के पास नॉर्थ अटलांटिक में जाता है, जहां पर टाइटन शिप को 5 पैसेंजर्स के साथ सुबह 8 बजे समुद्र में उतारा जाता है। इस टाइटन शिप का कंट्रोल सिस्टम पोलर प्रिंस जहाज पर था और यहीं से इस पूरे मिशन को कंट्रोल किया जाना था। इस जहाज में 5 पैसेंजर थे, जिनमें पाकिस्तानी अरबपति शहजादा दाऊद और उसका बेटा सुलेमान, ब्रिटिश अरबपति हामिश होर्डिंग, oceangate company के सीईओ स्टॉकटन रश और फ्रेंच एक्सप्लोरर ओर्नी नार्जेल्ट थे। इस टूर के लिए oceangate Company ने इन 5 यात्रियों के से ढाई लाख डॉलर यानी 2.2 करोड़ रुपए चार्ज किया। यानी यदि भी कोई oceangate कंपनी के इस शिप से Titanic जहाज के मलबे को देखने के लिए जाता था तो उसके लिए ये oceangate कंपनी 2.2 करोड़ रुपए के लगभग चार्ज करती थी। ये पूरा मिशन लगभग आठ घंटे का था, यानी आठ बजे की लॉन्चिंग के बाद तीन बजे तक इस टाइटन शिप को समुद्र की सरफेस पर वापस आना था। लेकिन लॉन्चिंग के एक घंटे 45 मिनट बाद यानी नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर इस टाइटन शिप का पोलर प्रिंस जहाज से संपर्क टूट जाता है और ये टाइटन शिप समुद्र में कहीं गायब हो जाता है। और इस टाइटन शिप में सिर्फ छियानवे घंटों की ऑक्सीजन बची हुई थी, इसलिए जल्दी से जल्दी इसके बचाव दल का अभियान शुरू किया जाता है। तीन बजे तक पोलर प्रिंस जहाज इस टाइटन शिप से संपर्क करने की कोशिश करता है, लेकिन उनको नेगेटिव रिजल्ट या फिर इससे रिलेटेड कोई भी एविडेंस नहीं मिलता। और फाइनली पाँच बजकर चालीस मिनट पर इस संबंध में अमेरिका के तटरक्षक दल को सूचना दी जाती है। 19 जून को us coast guard कनाडा के तटरक्षक दल से संपर्क साधता है और कनाडा यूएस मिलकर इस शिप को ढूंढने के लिए एक रेस्क्यू ऑपरेशन लॉन्च करते हैं, जिसमें बड़े-बड़े शिप्स, एयरक्राफ्ट्स, सोनार टेक्नोलॉजी से लैस सबमरीन्स काम में ली जाती हैं। 19 जून और 20 जून को अमेरिकी तटरक्षक दल और कनाडा तटरक्षक दल सिर्फ 50 घंटों में Titanic मलबे के पास में 10,000 स्क्वायर मील समुद्री जगह की तलाश करते हैं, लेकिन इस पनडुब्बी से रिलेटेड इनको कोई भी एविडेंस नहीं मिलता। दोस्तों 21 जून 2023 को us coast guard Twitter के माध्यम से ये अनाउंस करते हैं कि सोनार टेक्नोलॉजी से लैस कनाडाई एयरक्राफ्ट को जिस जगह Titanic का मलबा है वहां पर बड़ी मात्रा में आवाजें डिटेक्ट की है और हम जो हमारा जो रिमोट ऑपरेटेड व्हीकल है इसको रिलोकेट करने जा रहे हैं जहां पर ये आवाजें डिटेक्ट की गई है। लेकिन जब वहां पर इस तरह का सर्च ऑपरेशन किया जाता है तो वहां से भी us coast guard और कनाडाई तटरक्षक दल को निराशा मिलती है। 22 जून सुबह 8 बजे अमेरिकी तटरक्षक दल अनाउंस करता है कि कनाडा का होराइजन जहाज और रिमोट ऑपरेटेड व्हीकल इस पनडुब्बी की तलाश के लिए समुद्र तल पर पहुंच गए हैं। लेकिन दोस्तों इस समय इस जहाज को गायब हुए लगभग 96 घंटे हो चुके थे और उन यात्रियों के पास में अब सिर्फ चंद घंटे बचे हुए थे ऑक्सीजन खत्म होने के लिए, और इस समय तक लगने लग गया था कि इन यात्रियों को बचाना लगभग नामुमकिन है। दोस्तों 23 जून 2023 को सुबह के समय एक न्यूज आती है कि कनाडाई जहाज पर तैनात एक रोबोट ने Titanic जहाज के मलबे से 1600 फीट दूर और समुद्र तल से 4000 मीटर की गहराई पर titan submersible का मलबा आइडेंटिफाई किया है, जो कि एक विस्फोटक अवस्था में मिला है। यानी जो जहाज Titanic जहाज को देखने के लिए गया था, वो जहाज समुद्र में 4000 मीटर की गहराई पर जाकर के विस्फोट हो गया और उसके मलबे को आइडेंटिफाई किया था एक रोबोट ने। और इसी के साथ में अमेरिकी कोस्ट गार्ड ने जो पांच पैसेंजर थे उनको मृत घोषित कर दिया और इसी के साथ में इस टाइटन शिप को बचाने का रेस्क्यू ऑपरेशंस का दी एंड हो जाता है। लेकिन दोस्तों ये जो जहाज जहां पर जाकर के विस्फोट हुआ, उसके विस्फोट होने के एग्जैक्ट रीजंस हमारे पास में नहीं है, लेकिन ये बताया जा रहा है और एक्सपर्ट्स का भी ये मानना है कि ये जहाज समुद्र के दबाव को सहन नहीं कर पाया, क्योंकि जब भी आप समुद्र की गहराई में 10 मीटर तक जाओगे तो इसके दबाव में 380 गुना के लगभग वृद्धि होती है और ये जहाज इस दबाव की वृद्धि को सहन नहीं कर पाया। दूसरी चीज, जो जहां पर Titanic जहाज का मलबा था, यानी 4000 मीटर की गहराई पर, वहां पर काफी समुद्री दबाव होता है और एक जो यात्री थे जो पिछली यात्रा पर Titanic जहाज को देखने गए थे, उनका भी ये कहना है कि वहां का आसपास का वातावरण बहुत ज़्यादा ठंडा है, वहां पर प्रेशर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। Titanic जहाज जो समुद्र तल पर है उसके चारों तरफ काफ़ी कीचड़ है, इस वजह से वहां पर नेगेटिव जो एनवायरनमेंट है उसके होने की वजह से ये जहाज विस्फोट हुआ होगा। लेकिन दोस्तों oceangate कंपनी जिसने इस जहाज को भेजा था उसके ऊपर काफ़ी लीगल एक्शंस और उससे काफ़ी सवाल जवाब किए जाने अभी बाकी हैं, लेकिन अभी तक इसका एग्जैक्ट रीज़न पता नहीं चल पाया है कि यह जहाज वहां पर विस्फोट क्यों हुआ। और पाँच दिन के इस रेस्क्यू ऑपरेशंस का एंड हो जाता है और इन पांच पैसेंजर्स की इस टूरिस्ट में दौरान मौत हो जाती है। तो आज की चर्चा दोस्तों यही समाप्त होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। आप सभी लोगों का इस चर्चा में जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.